पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने बता दिया कि दो महीना पहले क्या हुआ था, किस तरह से नीतीश कुमार के सामने पेश हुए थे मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak. नमस्कार, Darsh News में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। पूर्व शिक्षा मंत्री जिनके आदेशों की अवमानना की थी kk pathak ने, जी हां, जब वो शिक्षा मंत्री थे तो क्या कुछ हुआ था सबने देखा था। 27 दिनों तक वो विभाग में नहीं गए थे, तनातनी चली थी, तनातनी का पटाक्षेप तो किया गया लेकिन मामला कहीं सुलझा नहीं था। kk pathak अपने ही रास्ते चल रहे थे और शिक्षा विभाग के मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर जो तत्कालीन मंत्री थे उन्हें दरकिनार कर दिया गया था। और अब जब सरकार से वो विपक्ष में आ चुके हैं, यानी आरजेडी सरकार से बाहर है, एनडीए की सरकार है, वैसे में प्रोफेसर चंद्रशेखर ने kk pathak के खिलाफ बिल्कुल मोर्चा खोल रखा है और उन्होंने पोल खोल दी है कि दो महीने पहले जब सीएम नीतीश कुमार ने समय को लेकर जब संज्ञान लिया था तो क्या हुआ था। तो आप सुनिए प्रोफेसर चंद्रशेखर क्या कुछ कह रहे हैं।
मंत्री के मंत्री के बीच में आज से कोई दो महीना पहले माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस तरह से कहा, इस तरह से कहा, ए जी सुबहानी साहब, आप, आप दस से चार पढ़े हो कि नौ से पाँच? तो उन्होंने कहा दस से चार। आप जी प्रधान सचिव जी दस से चार पढ़े कि नौ से पाँच? तो दस से चार। मैं भी पढ़ा हूँ दस से चार। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि मैं भी पढ़ा हूँ दस से चार, जाइए दस से चार करिए। तो दो महीना पहले जो बात हुई वो तामिला नहीं हुई, वो तामिला नहीं हुई। फिर माननीय विधान पार्षद आधा दर्जन, जिसमें डॉक्टर संजीव सिंह जी, संजीव कुमार सिंह जी, वीरेंद्र बाबू वगैरह गए थे, उस माने मंत्री के बीच में कही गई बातों की अवहेलना के बाद छः और एक, एक हफ्ता के बाद तो उन लोगों से बात कर लीजिए। उन लोगों के बीच में भी कहा कि भाई तो अभी तक समय नहीं बदला, अभी तक समय नहीं बदला, और कल उनका निर्देश हुआ तो क्या समय बदला, ये मजाक बन के रह गया है। इसलिए ये तय है कि माननीय मुख्यमंत्री जी, मैंने कल भी कहा है, नए पथ से संचालित हो रहे हैं। हम लोग नाटक खेलते ना बच्चा में, तो एक आवाज़ नए पथ से आती थी, तो नए पथ से संचालित माननीय मुख्यमंत्री जी अगर हैं तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है राज्य के लिए।
क्या लग रहा है kk pathak आपकी बात सुनते थे जब आप शिक्षा मंत्री थे? क्योंकि नीतीश
भैया आप ये जब माननीय मुख्यमंत्री जी की बात नहीं सुनते हैं, जान लीजिए अगर जांच हो जी, मैंने जांच मांगा है, मैंने जांच की मांग की है ना कल 2015 से आज तक की जांच हो जाए, जांच हो जाएगा तो इसमें हजारों करोड़ का डिफॉल्केशन पता चलेगा।
जी, जी जी जी, तो आपके समय में भी मनमानी करते थे kk pathak?
मैं, मैं भाई जब मुख्यमंत्री जी के समय में कर रहे हैं तो हमारी क्या बखत है भाई,
जी।
मनमानी होती थी क्या? कार्यालय आप नहीं जाते थे?
कमाल है भैया।
हम kk pathak क्या इशू है मेरे लिए? सरकार, सरकार, सरकार के सामने, मुख्यमंत्री जी के सामने जो बातें चल रही है, आप देख रहे हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश की अवहेलना हो रही है, तो, तो हम कह रहे हैं इस राज को भगवान बचावे।
तो सुन लिया आपने कि क्या कह रहे हैं प्रोफेसर चंद्रशेखर। उनका कहना है कि नीतीश कुमार ने, सीएम ने मुख्य सचिव आमिर सुबहानी को बुलाया और kk pathak जो शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव को बुलाया और पूछा कि आप स्कूल में पढ़ते तो, तो कितना बजे जाते थे? तो मुख्य सचिव ने कहा कि सर 10 से 4 तक पढ़ते थे। अपर मुख्य सचिव kk pathak से भी यही सवाल पूछा नीतीश कुमार ने, तो उन्होंने भी कहा कि 10 से 4 पढ़ते थे सर। तो नीतीश कुमार ने कहा कि ठीक है 10 से 4 कर दीजिए स्कूलों का समय। ये बातें हुई थी और उसके बावजूद स्कूलों के समय में परिवर्तन नहीं हुआ। उसके बाद एमएलसीज ने मोर्चा खोल लिया, जो तमाम जो शिक्षा कोटे से चुनकर आते हैं एमएलसी यानी विधान पार्षद, उन्होंने मोर्चा खोला, लेकिन इसके बावजूद नीतीश कुमार से उन्होंने मुलाकात की भी, बात भी रखी, लेकिन इसके बावजूद समय में परिवर्तन नहीं हुआ। और अब सब जब सीएम नीतीश कुमार सदन में चिल्ला चिल्लाकर आदेश दे रहे हैं, उसके बावजूद भी ये सब कुछ खेल कर दिया गया। तो पूरा खेल खोल कर रख दिया है बिहार के पूर्व शिक्षा मंत्री ने और बता दिया है कि कैसा खेल खेला जा रहा है विभाग के अधिकारी के द्वारा, यानी kk pathak के द्वारा और सीएम नीतीश कुमार के द्वारा। बने रहिए Darsh News के साथ, तमाम खबरों से अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।